Hello friends, welcome back to CG job education. साथियों, जैसा कि आपको इस थंबनेल के माध्यम से शो हो रहा है, देखिए आरक्षण पर राजभवन का सवाल। जी हाँ, राजभवन द्वारा आरक्षण को लेकर सीएम भूपेश बघेल और उसकी पार्टी से बड़ा सवाल किया गया है। जी हाँ, ये जो क्या है ये सवाल, तो देखिए सरकार छिहत्तर प्रतिशत आरक्षण करने की वजह। देखिए सरकार द्वारा जो आरक्षण विधेयक लाया जा रहा है छिहत्तर प्रतिशत आरक्षण रोस्टर के आधार पर, तो क्या वजह है कि आरक्षण रोस्टर को छिहत्तर प्रतिशत किया गया है? ठीक है, तो विधेयक को लेकर जो डाटा सरकार द्वारा दिया गया है, ठीक है, तो सरकार ने संशोधित डाटा नहीं दिया, उन्होंने सिर्फ विधेयक दिया है। ठीक है, तो देखिए यही मेन वजह है कि आरक्षण में लेट लतीफ़ी हो रही है। देखिए इस पेपर कटिंग में आपको पूरा डिटेल से शो हो रहा है। देखिए वो डाटा जो सरकार जो देखिए वो डाटा तो बताया सरकार जिस आधार पर छिहत्तर प्रतिशत कर दिया आरक्षण। राजभवन का स्पष्ट कहना है कि सरकार वो डाटा हमें बताए जिसके आधार पर उन्होंने छत्तीसगढ़ में आरक्षण को छिहत्तर प्रतिशत किया गया है, उसके हिसाब से आरक्षण जो विधेयक बनाया जा रहा है। ठीक है, आरक्षण का मामला राज्य में गहराता जा रहा है। साथियों आप सभी जानते हैं। देखो साइन से पहले राज्यपाल के सरकार से सवाल, देखो अब राज्यपाल तो साइन करेगी, लेकिन साइन करने से पहले उन्होंने दस सवाल सरकार से पूछे हैं। अब वो क्या-क्या सवाल है आप स्क्रीन पर देख पाएंगे। संशोधित विधेयक में क्रमांक अठारह उन्नीस पारित करने अनुसूचित जनजाति और अनुसूचित जाति में मात्रात्मक वितरण वितरण जो है डाटा संग्रहित किया गया था, ये एक सवाल है। सुप्रीम कोर्ट में इंदिरा साहनी मामले में उसको लेकर भी पूछा गया है। राज्य शासन ने हाई कोर्ट में उन्नीस सितंबर दो हज़ार बाईस को आठ सारणी के विवरण भेजा था। ठीक है, उससे संबंधित आरक्षण की सीमा से संबंधित इंदिरा साहनी को लेकर कई सवाल पूछा गया है साथियों। ठीक है, इसके अलावा राज्यपाल महोदय ने एक सवाल ये भी पूछा है कि मंत्रिपरिषद में महाराष्ट्र, तमिलनाडु और कर्नाटक राज्य के आरक्षण के प्रतिशत का उल्लेख है। इन राज्यों में आरक्षण 50 प्रतिशत से अधिक किए जाने से पहले आयोग का गठन किया गया था। छत्तीसगढ़ में इसके लिए कौन सी कमेटी बनाई गई थी, ये भी सवाल कहना चाहिए राज्यपाल महोदय ने पूछा है। ठीक है, <coughs> देखिए सामान्य प्रशासन विभाग ने जो क्वांटिफाइबल डाटा आयोग गठन करने का उल्लेख किया गया था, जिसका रिपोर्ट शासन के पास है, यह रिपोर्ट राजभवन में प्रस्तुत क्यों नहीं की गई? अर्थात जो क्वांटिफाइबल डाटा है सरकार ने राजभवन में पेश भी नहीं किया है, उनकी रिपोर्ट को पेश करने संबंधित बात भी राज्यपाल ने कही है। इसके अलावा देखिए सातवां पॉइंट क्या है, सामान्य प्रशासन विभाग ने विभागीय प्रस्ताव अर्थात प्रस्तावित संशोधन में के संबंध में शासन से विधि विधायी कार्य के संबंध में भी प्रश्न पूछा गया है। साथियों, इसका डिटेल आप इस पेपर कटिंग के माध्यम से देख पाएंगे, ठीक है। देखो, एससी एसटी को बत्तीस प्रतिशत, ओबीसी को सत्ताईस, एससी को तेरह, इस प्रकार कुल बहत्तर प्रतिशत आरक्षण का प्रावधान किया गया है। यह आरक्षण लागू करने से प्रशासन की दक्षता, दक्षता का ध्यान रखा गया और क्या इस संबंध में कोई सर्वेक्षण किया गया है, ये भी है। इस तरह से साथियों कुल दस सवाल जो राज्यपाल ने छत्तीसगढ़ की सरकार से पूछा है, ठीक है। अब ये विधेयक पर सवाल पूछने के मेन वजह है, मेन वजह क्या है? आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग को मिले चार प्रतिशत दिया गया है कमजोर वर्ग को आर्थिक रूप से, जबकि केंद्र ने, जबकि केंद्र सरकार आरक्षण व्यवस्था को पचास प्रतिशत और आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग को दस प्रतिशत तक आरक्षण देने को कहा है, ठीक है। ओबीसी आरक्षण सोलह से बढ़ाकर सत्ताईस कर दिया गया, एससी वर्ग आरक्षण को सोलह से घटाकर तेरह प्रतिशत कर दिया गया। तो यही मेन वजह है जिसके वजह से विधेयक को लेकर जो बवाल है वो देखने को मिल रहा है। अब साथियों इसमें क्या रिजल्ट निकल कर आएगा वो चीज़ें तो वक्त बताएगा, लेकिन एक चीज़ें हैं यहाँ पर आपको सो देखिए, शिक्षक भर्ती लाना सिर्फ कैंडिडेट के हाथ में है। अब ऐसी स्थिति में बेरोजगार युवा साथियों के सामने समस्या है, शिक्षक भर्ती का नोटिफिकेशन नहीं आ रहा है क्योंकि आरक्षण सबसे बड़ा जो मुद्दा है वो बन गया है, है ना। तो अब जितने भी कैंडिडेट हैं जो कि बीएड डीएड टेट पास हैं, शिक्षक भर्ती की जो तैयारी कर रहे हैं, अब उनको डीपीआई जाना चाहिए, शिक्षा विभाग में जाना है, वहाँ जाके पता करना है, शिक्षा मंत्री जी से मुलाकात करके पता करना है कि आखिर जीरो प्रतिशत आरक्षण रोस्टर से भी शिक्षक भर्ती का जो नोटिफिकेशन है जारी किया जा सकता है। इन तमाम मुद्दों पर चर्चा करना है। इसके लिए छत्तीसगढ़ प्रशिक्षित डीएड बीएड संघ भी बहुत ही सराहनीय कार्य कर रहा है साथी। सोमवार को, सोमवार को शिक्षा मंत्री जी से मिलने का प्ला, प्लान जो है डीएड बीएड संघ द्वारा बनाया गया है। साथ ही साथ वे डीपीआई भी जाने वाले हैं। उसमें आह्वान किया गया है ग्रुप के माध्यम से कि अधिक से अधिक संख्या में साथी पहुंचे और अपनी मांग को हम वहां पर रखेंगे। तो आप भी उस मांग के लिए जरूर पहुंचे। साथियों, इस वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में फिर चर्चा करेंगे एक नई अपडेट के साथ। जय हिंद।